कि साथियों वेडिया के सभी समाने साथियों आज विशन से पहले आपके सामने कहना चाहता हूं कुरी प्रदेश के कोने कोने से बहुत बड़े प्रेमाने पर लोग सरकों भी किसी को लखनों के बाहर रोका गया किसी को लखनों के अंदर रोका गया इस चोरह को रोका गया ग कुछ प्रडेश के सभी पिछड़े समाज के। मेरे समाज के तो कोई बचाहीनी किसी धनवे है, सारे पिछड़े समाज के लोग, दूःरे समाज के लोग भाली संख्या में, आज समाजवाधी पार्रटी की सजस्ता ग्रह्म कर रहे हैं। कि अपनी बात को सबेट के रखना चाहूँगा कि आप जानते हैं इकिन परिशितियों में को सबस्तिते हैं है कि nostra की हैं यह नागा दिया कि सकता साथ सबकंद्सक्रकाइं कि लिए लेकर पाफ क्शक्रटे लोगों का हुआ है इस प्रदेश ने रहले वार ने चल्द लोगों का भिकास आ बागी लोगों को उनके हालात में छोड़ दिया गया इसलिवे कहना चाहता हूं कि क्या जिस तरीके से लोग आप निर्भर भारत की बात करते हैं कि आप निर्भर भार बनेगा आज गुलाम बनाने की साजिस हो रही है उनको आनाज दे करके कुछ छोटे-छोटे चीजे दे करके गुलाम बनाने की हमेसां लालच दे करके जिस तरीके से ठगने की साजिस हो गई है अब प्रदेश का जो पिछडा समाज है यह ठगने वाला नहीं देरिश समाज के लोग अब ठगने वाले नहीं है मैं कहना चाहता हूं कि साथियों जिस तरीके से इस प्रदेश का पूरा का पूरा पिछड़ा सवाग दनिस समाज के लोगों ने बंची समाज के लोगों ने आज जो सड़कों पे भूम रहा है नोजवान पे रोज़गार पाने के लिए पूरी तरीके से समर्थन दिया था भाके जन्ता पाटी का जिस तरीके से किसाथ अपनी लहला की पसंद के लिए सवर्थन दिया था आज रात में जाने की रात में जिसे अपने घर में सोना चाहिए आज जानवरों से रखवानी करने के लिए अपने खेट में सो रहा चाल बाइड रादर के कितनी हीरा होती होगी इसने में कहना चाहता हूँ आज पूरी तरीके से आज जिस तरीके से पिछ किलवार किया जा रहा है समिधान के साथ छेठार करने की साधिस हो रही है एक लही अठाइस समठरों के लोग आज जाकि देखने को पार्क में आज कई महिनों से अपनी मांग को लेकर के जिस तरीके से धर्णा प्रदसल कर रहे हैं कि उपर लाचिया बरसाई जारी मैं तो कहन करता हूं क्योंकि एलक्षन कमिशन का चलबत तरीके से बतदार करने का जो समय निर्हारित है मैं तो कहता पूरे प्रदेश के लोग सभी लोग पीछडा दले तगड़ा हर समाज के लोग लौजवान किसान अगर आज बस चल जालेक्षन कमिशन कर दे आज मोहर लगाने के प्रदेश का मुख्यमत्य खलेश यादों को भारी में तो कहता हो कि साथियों जिस तरीके से हमको लोग कहते हैं कि पांच साल तक क्या करते रहें कि सातियों पांच साहतक kinetic के लोग करते रहें जब किछड माय के लोग हैं बंची समाज के लोग है बड़े करने की साधिस होने लगी पूरे प्रदेश के को दिया था उनके साथ न देखी हो रही है पूरी तरीके से बाबा साथ ने समीधान का जो दस्तावे पर दिया था जिसे हमें रखकर से जीवन जी ने कहां दिया था उस संविधान से छेडशा करने की जब साजिस हो रही थी तब हम पर लिया समाजवादी पार्टी के राष्चे दर्द मांगे अफ्लेश यादावजी के लिए तुम्हें समाजवादी पार्टी ज्वाई तरके इसलिए में कहता हूं कि पचासी तो हमारा है पंद्रा निरी बटवारा है बटवारा का मैंतों को इन पचासी पंद्रा ने हम तो सो पे सो बात कहते हैं मैं विश्वास के साथ कहना चाहता हूं कि पूरी हिंदुस्तार में उक्तर प्रदेश को विकास का काम किया आज उस रोल माडन को लोग आप देश की कोले कोले में सारे प्रदेश को लोग एडाप करने की सोच रहे हैं इसलिवें कहता हूं ऐसा भी जेनरी देता मानिय खिलेश आदव जो इक को मैं बधाई देना चाहता हूं जिने पार्लेमेट में इस देश की समसे बड़े प्रदेश समसे बड़ा देश का सूबा है जिसमें आधी से ज़्यादा वाजी पिछड़ों की है लेकि सात्यों आज उनकी गिंती नहीं होई मैं बहुत देना चाहता हूं जिने मानिय खिलेश आदव जी जिसको पुरे देश का पिछला समाज सुन रहा था धान से उजी दिन लोगों ने मन बना लिया जब आपने कहा था कि पिछले समाज की तनी बड़ी संख्या जिनकी संख्या गिंती नहीं हो रही जनकरणा की बा कि आने वाले दिने में जब समाजवाधी पार्टी की सरकार बनेगी अपने संसाधन से प्रदेश में इस पिछले समाज की गिंती करा करके जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेतारी कि लिए से हम सरकार चलाने का काम करेगे इसलिके कहना चाहता हूँ मारी अख्रेस यादोजी आप उत्तर प्रदेश के पूरे प्रदेश का हमारे मीडिया के साथी जानते हैं और बहुत लोग छटपटा रहे हैं आज समाजवाधी पार्टी के साथ जुड़ने के लिए चूकि आपने में लगा दिया है लेकि मैं कहना चाहता हूँ सारे सवाज के लोग पूरी तरीके से मन मना लिये हैं माने अख्लेश के तरफ लोगों को लिगाहे लगी हुई है जिसका वजन है इस प्रदेश ने इस मुल्क की सियासत को बदलने के लिए इस प्रदेश और देश की लिकास और विरासत को बचाने के लिए इस रिसातियों न कहना चाहता हूँ बहुदारण करने चाहता हूँ आप लोगं अन्झा मतले इगा जिस तरीके से पूरे प्रदेश में माने अख्लेश यादोजी की ताकत को कम जोर करने की साजिसव घेलने की जब माने अख्लेश यादोजी ने एक रस ले के चले लगे मिजजाध्रा तो जिस तरीके से अहीं मंद्ली को घेरने के लिए पूरी कौरों की सेना लगी थी जब एक रस लेके चले तो छा फाटक पे छा गेट पे छा रत लंग चलने लगे दूसरे दल के कौरों की सेना मैं तो खहता हूँ जब च्यारक चलने लगी च्छाओ और सारे फाटक तोड़ करके मानी अकलेश जी साथवे फाटक पे पहुँच गए हैं और पुदेश की जन्गा जार करें वो साथवा फाटक तोड़ करके मानी अकलेश यादोजी को उन्तर प्रदेशी घ समाजवाजी पार्टी की सरकार को बड़नेश को रोग पाएगा इसलिए साथियों नहें कहना चाहता हूँ आज पूरी तरीके शुक्तर प्रदेश का जो पिछला समाज है जिनके साथ सद्यों से खिलवार होता है जिनके आरफश्चा के साथ खिलवार हो रहा है आज जिस तरीके से रोओ जुआ जो पुछड़े समाज के लोग है नहीं कहना चैनल लोग normree इद चाहरते जसतरी समाज drivers में ऐलोगों सारा लोगों को इसकालष तो तो मिलती है लेकिए पिश्डे समाज के लोगों पर छात्रों के साथ जो खिलबार हो रहा है उनकी स्कालर्टिक को पूरी तरीके से बंद करके आने वाले दिन में इस सिक्षा से बंचित करने की जो साजित हो रही है आज नौजवानों छाक खड़ा हो गया है चाहे किसी समाज का हो इसलबे कहना चाहता हूं साथियों आने वाले दिन में माने अख्रेश जी के माने अख्रेश यादव जी जो स्वाजपादी पार्टी के राष्टे धर्च हैं तमाम लोग साजिस करें मेरे कहना चाहता हूं ये मेरा पार्टी में आना नहीं ये तो मेरा पुराना घर है हम पुराने घर में रहकर के जिस तरह के जिसने कभीर ने चुकना सीखा उसका नाम मुलायम सिंग है उसी बुलायम सीख की दिराशत की दुनियात कर खड़ों करके जो नए विजन के साथ उत्तर प्रदेश्ट नवदेश की सियासत को आगे बहाना चाहते हैं उनके साथ बिलकर के हैं हम उत्तर प्रदेश्ट की सियासत को बदल करके भारी बहुमत से मानिय ख्रेश्ट यादों जी ने जो कहा 400 सीट का स्याद को फ्रत्यमत रहिएगा जिस तरह किसमेर का पचासी तो पूरा का पूरा है ही 15 में बटवारा है और आने वाले दिन में सारे लोग इस विजनरी नेता कि साथ जूर करके उत्तर प्रदेश्ट की सियासत को बदलना चाहते हैं मैं मानिय ख्रेश्ट यादों जी को चुकि समय कि कभय के नाते मैं अपनी बात को समय इटते हुए मानिय अध्य जी को भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि माली अध्यक जी आने वाले दिन में जहांभी जिमेंदारी देंगे कि वज़ चवहां समाज रहे सारे पिछडे समाज के लोग नाम बंद होकर के दिलिस समाज के लोग, सारे नौजवान जो अपने रोजगार के लिए सरकों पर भूंग रहा है आज लाची ख्या रहा है व और आने वाले दिन मेशन, दुनिया की कोई ताकत नहीच है, चाहे जिरोधी कितने भी साजिष कर ले, उमारा कहता है। खाँ परदेश में यह कुपान को रोकने वाला नहीं है इस उफान सुनावी बन करके उद्तर प्रदेश में समाजवादी पाटजी के राष्टे धर्ड माँए फ्लेश जादोजी के लितुत में जो परलाव चाहरा है सरकार बनाने का आदे वाले दिन में देश में मदलने का संकेद देने जा रहा है इनी खाले सब्वों के साथ पुला आप तमाम साथियों का बहुत सारे लोगों को बाहर रोग जिया गया लखनों के बाहर मैं कहना चाहता हूँ आज पुरे प्रदेश में इस संदेश जा रहा है कि जिस तरीके से पिछड़े दले दौजवान किसान स और सारे harness होगे उनके मिज़ाश को समझते होगे सारे लोग तरहा रहे हैं कुछतनी जनी सरकार मना करके नए प्रदेश की सरकार नए तरीके से प्रतार की शेट दिकास करें और ठांव सब्सक्राव के साथ मैं पुरे अidade सभी लोगों को मैं धनवाद देना चाहता जो बड़े पैमाने के हजारों हजार किसम क्याने आज सर्कों के समाजवाजी पार्टी की सदस्ता लेने के लिए घुम रहे हैं सारे लोगों को बाग और सबसे बड़ा जो अधिकारी लोग है कि कहना चाहता हूं वह दिन दोर नहीं अभे जो लोग गुंडा जर्दी कर रहे हैं सरकारी जो जो मुलाजिम है बाहर से चाहिए श्रियम हो चाहिए कोई मैं नाम नहीं नहीं चाहिए सारे लोग को रख्ट रहाएम वीडिया के साथ इसके गवाह हैं लेकिं कहना चाहता हूं अब वह दिन दूर नहीं लोग नहीं है जिले के पीछे लाखों की कतार खड़ी हो जाती है उनके नुमाइंदे हमारे बीच में सब्सक्राइब करते हैं सारे लोगों ने मन बनाया है और मुझे तो पहली बार लगा कि सवाजवादी पार्टी के पक्ष में जो तुफान चला है कर सुदानी के तरह देगा दुनिया के कुई तागत रोकने वाली नहीं यह निश्ची कुरूप से इसी निवर कहा भावी इसी निश्ची के सब्सक्राइब करते हुए अपने लास्टे भगिना के सब्सक्राइब करते हुए आपसे विदा लेता हो जैहिल धन्यवाद